गायत्री महामंत्र एक बार मेरे साथ दोहराओ। ओम भूर्भुवः स्वः तस्य वितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। व्यक्ति जब चलता है तो बहुत गहरा सोचता है। जब व्यक्ति पैदल चलता है या चलता है तो बहुत गहरा सोचता है। वो जब गहरा सोचता है तो आंखें नीची कर लेता है, सिर को नीचा कर लेता है, तो उसको विराट संसार नहीं दिखता है। केवल नीचे जब चलता रहता है तो जहां पैर रखता रहता है वो चीज उसको दिखती रहती है। पर जब वो कभी उसे अपनी सुध आती है तो अपनी आंख को ऊपर करता है, सिर को ऊपर करता है, तो उसे दूर तक का दिखता है, दूर तक का दिखता है। व्यक्ति का अपना एक स्वभाव है, जैसा जिसका स्वभाव है वो उसी दायरे में ढला रहता है और उसी तरह की बात को सोचता रहता है। हमें जो ये जीवन मिला है वो अपने निखार के लिए, अपने आप को साफ करने के लिए हमको ये जीवन मिला है। और अगर हम अपने आप को साफ करना चाहते हैं तो ये हमारी सोच पर निर्भर करता है। एक बार पुनः बोल रहा हूं, जिस तरह से शरीर को पाकर के व्यक्ति तरह तरह के व्यायाम करता रहता है, सोच करके देखो अगर वो व्यायाम ना करे तो उसकी चेतना जकड़ जाती है, कुंठित हो जाती है। अब मैं फिर से बोल रहा हूं, एक सच्चाई को समझिए और सच्चाई को यह समझिए सोच में बैठे हुए लोभ, मोह, काम, क्रोध ने हमारी चेतना को जकड़ करके रख लिया है, निष्क्रिय कर दिया है। तरह तरह के रोग, तरह तरह के शोक, कलह, विकार, कष्ट, भ्रांतियां जो आज हमको हमारे जीवन में आकर के बैठ गई और हमको भटका रही हैं, और हम भटक रहे हैं और हम जकड़े पड़े हैं। अब आपसे मैं ये एक बात कहता हूं, अगर अपनी इस जकड़न से अपनी चेतना को मुक्त कराना है तो क्या करना होगा? घर गंदा लगता है तो सफाई करनी पड़ती है, कपड़े गंदे लगते हैं तो सफाई करनी पड़ती है। पर मैं यहां एक बात पूछ रहा हूं, उन गृहिणियों को कह रहा हूं जो घर की मालकिन है, जब वो अपने घर को गंदा देखती हैं तो उनके मन में विचार आता, मेरा घर अस्त व्यस्त है, गंदा हुआ पड़ा हुआ है, मुझे इसको व्यवस्थित करना है। कोई आदमी बगैर धुले कपड़े पहन ले तो सारा दिन वो कपड़े उसको काटते रहते हैं, सारा दिन उसको वो कपड़े काटते रहते हैं। अंतर केवल एक बात का है, अपने बारे में हमने गहन चिंतन नहीं किया, अपने बारे में हमने गहन चिंतन नहीं किया। बहुत अच्छे से ये समझ लेना, मुझ में कभी भी कोई अंतर नहीं है, जैसा मैं हूं वैसा ही हूं। अगर मैं इसमें अंतर पैदा करना चाहता हूं तो ये मेरे ऊपर है कि मैं भगवान की तरफ चलूं या संसार की तरफ चलूं, ये मेरे अपने ऊपर है। जहां पर ना कोई लागबाद, ना कोई सोच, ना कोई किसी तरह का कोई भी असत्य नहीं चल सकता, केवल वहां पर एक ही चीज चलता है, सच्चाई। रविवार को मैंने जिन बच्चियों को समझाया था, सत्य के बारे में ही समझाया था। अब मैं एक बात कहना चाहता हूं, अगर कोई आदमी एक्सरसाइज करना चाहता है तो उसे साधन चाहिए।
मान लीजिए आपको वेट लिफ्टिंग करनी है, भार को उठाना है, बोझ को उठाना है, कंधों को मजबूत करना, अपने मसल्स को मजबूत करना है, तो उठाने के लिए बोझ तो चाहिए, चाहे पत्थर हो। आपको उठाने के लिए, एक्सरसाइज करने के लिए वो पत्थर जरूर चाहिए, उसके बगैर मतलब बोझ जरूर चाहिए, नहीं कर सकते नहीं तो। अब मैं एक निवेदन कर रहा हूं, कर्म ही हमारी एक्सरसाइज है। जितने हम जिम्मेदार बनते हैं और उसकी जिम्मेदारी के बोझ को उठाते हैं, जिम्मेदारी को पूरा करते हैं, उतनी हमारी एक्सरसाइज होती हुई चली जाती है। जिंदगी एक व्यायाम है, जिंदगी एक व्यायाम है। अगर आप अपनी जिम्मेदारियों से बच रहे हैं, यानी कि व्यायाम करना टाल रहे हैं, तो उसका प्रभाव आपकी चेतना के ऊपर आकर के चढ़ जाएगा। जिस तरह से राख अंगारे पर चढ़ जाती है और अंगारे की चेतना को निष्क्रिय कर देती है, ठीक इसी तरह से आलस्य, प्रमाद, लापरवाही, टाल मटोल, ये विकार आपकी चेतना पर आकर के चढ़ते चले जाएंगे। और समझ लेना, अगर ये आपकी चेतना पर चढ़ गए तो फिर चेतना काम नहीं करेगी, ये काम करेंगे। आदमी के अंदर जब आलस्य चढ़ जाता है चेतना पर, तो चेतना काम नहीं करती है, फिर आलस्य काम करता है, काम काम करता है, क्रोध काम करता है, वासना काम करती है, तृष्णा काम करती है, ये अपने काम को करती हैं। अब अगर चढ़ गई हैं तो इनको हटाना पड़ेगा। अब हटाना पड़ेगा तो व्यायाम करना पड़ेगा। वो व्यायाम का कौन सा व्यायाम? वो व्यायाम करना पड़ेगा जिस तरह से हमारी चेतना पर चढ़े हुए ये विकार इसके ऊपर से उतर जाएं। उन विकारों को उतारने के लिए हमको व्यायाम की प्रक्रिया को करना पड़ेगा, जिसके माध्यम से अंतःकरण को प्रेमी के प्रकृति का बनाया जा सके, प्रेमी प्रकृति का बनाया जा सके। सूर्य का प्रकाश किसी छोटे दायरे में कैद होकर के नहीं रह सकता, नहीं रह सकता। आप उसे रख करके देख लीजिए, कैद होकर के नहीं रहेगा, वो सहज ही अनंत में विलय हो जाएगा और अपने प्रभाव को डालेगा, अपने प्रभाव को डालेगा। अंतरिक्ष से देखिए, सूर्य से प्रभाव निकल करके चलता है, पर पूरे अंतरिक्ष में सुविस्तृत रूप से फैलता हुआ चला जाता है। स्टार्टिंग में मैंने कहा था कि हम जब चलते हैं तो आंख सिर नीचा कर लेते हैं, सिर नीचा कर लेते हैं और गहन रूप में सोचते हुए चलते चले जाते हैं। पर सच को देखिए, जब कभी हम सिर उठा करके देखते हैं तो हमें दूर तक का दिखाई देता है। इसी से मैं कह रहा हूं कि आपकी चेतना को कोई कुंठित करके, संकुचित करके, एक दायरे में बांध करके नहीं रख सकता। पर क्या है कि हमने अपनी स्वयं की चेतना को उस दायरे में बांध करके रख लिया है, जिससे हमारे अपने अंदर हमारे ही द्वारा चढ़ाई गई संकीर्णता, संकीर्णता लोभ के रूप में, मोह के रूप में, भोग के रूप में आकर के चढ़ गई है। भाई, मैंने ऐसे व्यक्ति भी देखे हैं जो बहुत किफायतदारी करते हैं, उसको लोभी मत कह देना। जो बहुत किफायतदारी करते हैं उनको आप लोभी मत कह देना। जो अपने जर्रे जर्रे, मैं फिर से बोल रहा हूं, लोभी मतलब कहिए त्यागी उसको नहीं कहते हैं कि जो हुआ फटाफट खर्च करता चला जाए, बगैर सोचे समझे खर्च करता हुआ चला जाए, वो त्यागी नहीं है। त्यागी कौन है? जो सोच समझ करके खर्च करता है। माध्यम मैंने पैसे को बताया है, परंतु अपनी चेतना की बात कर रहा हूं, अपनी चेतना की बात कर रहा हूं। जो अपनी चेतना को, अपने समय को, अपने ज्ञान को, अपने गुण को, सबको सही दिशा में जाकर के लगाता है, तो क्या आप उसको नासमझ कहेंगे, खर्चीला कहेंगे? मैं फिर से कहता हूं, जो पैसे को भलाई में, अच्छाई में लगाता चला जाए, मुझे फिर से बताओ, मैं ये कह रहा हूं, अगर आप अपनी कमाई को अपने परिवार पर लगाते चले जा रहे हैं, वो आलसी हैं, निकम्मे हैं, भोगी हैं, चटोरे हैं और निष्क्रिय हैं, तो आपको कैसा लगता है? आपको कैसा लगता है? सच को देखो, अंदर से झांक करके देखो। मैं तो ये कहूंगा, शायद ऐसे आलसी निकम्मों को खिला करके हम उनको और निष्क्रिय कर रहे हैं। इससे अच्छा तो ये होता कि हम किसी कमजोर को, गरीब को, अच्छे को अपना प्रभाव दे देते और वो हमारे प्रभाव को पा करके आगे विकसित होता। दोबारा से बोल रहा हूं, हमारी जिम्मेदारी है, हमारा परिवार हमारी जिम्मेदारी है। मैं ये बिल्कुल नहीं कह रहा हूं कि भोजन देना, वस्त्र देना ये आपकी जिम्मेदारी नहीं है, है, परंतु अनावश्यक उनकी इच्छाओं को पूर्ण करना वो मोह है, वो मोह है कि मैं और किसी को नहीं दूंगा, जो मेरा अपना उसी को दूंगा, ये मोह है। जब व्यक्ति, मैं विस्तृत की बात कह रहा हूं, अगर हम अपना विस्तार करना चाहते हैं तो इस मोह के दायरे से हमको अपने आप को बाहर निकालना होगा। मोह के दायरे से, मैं फिर से कह रहा हूं, अपने साथ लोभ, परिवार के साथ मोह, इन दोनों को हमको तोड़ना होगा। और तीसरा, जो आज हमारे लोभ मोह ने बांध करके एक जगह रखा हुआ है, हम जोड़ जोड़ करके ढेर लगा करके रखे हुए हैं, हमें उसे अपने आप को विस्तृत में खर्च करना पड़ेगा। कोई काम नहीं आएगा, कोई काम नहीं आएगा। अगर काम आएगा तो भगवान ही काम आएगा और कोई काम नहीं आएगा। फिर दोबारा से कहता हूं, आपके शरीर में काम आएगा तो आपका स्वास्थ्य काम आएगा, आपकी धन दौलत काम नहीं आएगी। आपने कितना घी खाया, कितना फल खाया, कितने मेवा खाए, ये आपके काम नहीं आएगा। पर कान खोल करके सुन लो, स्वास्थ्य आपके काम आएगा, स्वास्थ्य आपके काम आएगा। और वो स्वास्थ्य जो बनता है वो एक्सरसाइज से बनता है, एक्सरसाइज से बनता है। पर मैं एक बात कहना चाहता हूं, मुझे एक बात बताओ, व्यक्ति के पास में एक्सरसाइज तो करता है परंतु पौष्टिक भोजन नहीं लेता है, पौष्टिक भोजन नहीं लेता है, तो क्या उसका स्वास्थ्य बन जाएगा केवल एक्सरसाइज से? अगर उसको अपना स्वास्थ्य अच्छा रखना है, चाहे रूखा सूखा मिले, परंतु पौष्टिक भोजन उनको लेना पड़ेगा। यानी कि दो काम करने पड़ेंगे, अखाड़े में जाकर के कसरत भी करनी पड़ेगी यानी कि किसी को पिछाड़ना है, पछाड़ना है, गिराना है, कुश्ती को जीतना है, तो आपको अखाड़े में जाकर के एक्सरसाइज भी करनी पड़ेगी और पौष्टिक भोजन भी लेना पड़ेगा। ये संसार भी एक विशाल अखाड़ा है, भगवान का विशाल अखाड़ा है। मैं फिर से कहता हूं, जब कोई पहलवानी की तरफ चलता है तो पहले अपने गांव से चलता है, छोटे दायरे से चलता है, और जैसे जैसे अपनी हिम्मत बढ़ती जाती है वैसे ही वैसे वो दूसरों को प्रतिस्पर्धा के अंदर चैलेंज करता हुआ चला जाता है। आओ, जिसकी हिम्मत हो मेरे से लड़ करके देखो। मैं भी आपसे ये कह रहा हूं, आत्मिक भावनात्मक रूप में अगर हमको आगे बढ़ाना है तो अपनी चेतना को सीमित दायरे से निकाल करके, यानी कि लोभ मोह काम क्रोध से निकाल करके त्याग, प्रेम, सेवा, न्याय, इनके अंदर हमको लेकर के आना पड़ेगा। अपना विस्तार हमको करना पड़ेगा। मैंने कल भी एक बात को कहा था, प्रेम ही विस्तार का साधन है, प्रेम ही विस्तार का साधन है। जैसे व्यक्ति घी खाता है, घी खाता है, अगर इस जीव का अगर कोई घी है तो वो एक ही घी है, प्रेम। आप किससे लगाव करते हैं, प्रेम करते हैं, और आपसे बदले में वो कितना प्रेम करता है। जब दोनों का आपस में परस्पर ये आदान प्रदान होने लग जाता है तो ये आत्मा का भोजन बन जाता है। परंतु जब ज्ञान को माध्यम बना करके हम उसी तरह का आचरण व्यवहार करते हैं तो वो हमारी एक्सरसाइज हो जाती है, एक्सरसाइज हो जाती है। जब उस तरह का पोषण पा करके कर्म को किया जाता है तो कर्म का फल भी वैसा ही निकल करके आता है। मैं फिर से कहता हूं, कर्म क्या रूखे नहीं होते हैं? व्यवहार क्या रूखे नहीं होते हैं? कि व्यवहार क्या उपेक्षित नहीं होते हैं? क्या हम दूसरे को कहिए, मैं क्या उसको अंग्रेजी में कहते हैं टॉन्टिंग वे में, टॉन्टिंग वे में हम दूसरे पर फब्तियां कस करके क्या हम बात नहीं करते हैं? क्या हम सीधा सीधा ना बोल करके दूसरे को नीचा नहीं दिखाते हैं? परंतु मैं फिर से कह रहा हूं, जिंदगी इसको नहीं कहते हैं। प्रेम का नाम ही जीवन है, प्रेम का नाम ही जीवन है। मैंने अभी आपसे कहा, सूर्य के आलोक को आप छोटे से दायरे में कैद करके नहीं रख सकते, नहीं रख सकते। वो बहुत विराट है, इसलिए उस विराट, वो जब दुनिया में आता है तो अपनी चेतना का विस्तार करता हुआ चला जाता है, विस्तार करता हुआ चला जाता है। किन शब्दों में मैं आपको कहूं, मैं किन शब्दों में आपको कहूं कि लाओ जो अच्छाई आपके पास है मैं हाथ फैला करके आपसे मांग रहा हूं, दे दो। परंतु अंदर की मानसिकता को तो टटोल करके देखिए, क्या उसमें देने का कुछ है भाव कि मैं कुछ दे दूं, कुछ दे दूं। अगर देने का भाव अंदर से होगा, यानी कि त्याग का भाव अगर अंदर से होगा, जितना होता चला जाएगा उतना स्वार्थ मिटता हुआ चला जाएगा। मैं फिर से कहता हूं, अगर आप चाहते हैं तो कुछ भी कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं तो कुछ भी कर सकते हैं। अगर मन ही ना हो तो आप कुछ नहीं कर सकते। इसलिए मन को भी एक एक्सरसाइज को कराना होगा, त्याग की, बलिदान की, सेवा की, न्याय की। उस प्रवृत्तियों में मन को एक्सरसाइज कराना होगा। मैंने कहा समाज बहुत बड़ा एक दंगल है, एक अखाड़ा है, जिसमें रह करके व्यक्ति अपने कर्मों को करता है, जिसमें रह करके व्यक्ति अपने कर्मों को करता है और कर्मों को करके उसमें अपनी गलाई ढलाई को करता है। अपनापन शरीर तक और उससे आगे बढ़े परिवार तक। अब यहां से आगे आदमी नहीं बढ़ पाता। जब यहीं तक सीमित रहता है, भाई बहुत अच्छे से समझ लेना, वासना, तृष्णा, मलिनता, तुच्छता अगर व्यक्ति के अंदर आती है तो भाई यहीं से शुरू होती है। आप अपने को भी प्यार करते हैं और अपने परिवार को भी प्यार करते हैं, मैं इस बात से मना नहीं कर रहा, परंतु जब तक इतने दायरे में रहेंगे तो ये दुर्गुण आपके अंदर पैदा होंगे ही होंगे। स्वार्थपरता के कारण लोभ मोह के भव बंधनों को तोड़ फोड़ करके आदर्शवादिता के लिए हमें उन्मुक्त आकाश के अंदर विचरण करना होगा। ईश्वर प्रेम की झांकी इसी में ही दिखाई देती है।
जब आपके अंदर प्रेम मूर्तिमान हो जाए, यानी कि आपकी करनी और कथनी में कोई अंतर ना रह जाए, तब आपके अंदर एक प्रभाव पैदा होता हुआ चला जाता है और सामने वाला आप पर विश्वास ही नहीं करता है, आपके प्रति समर्पण का भाव भी पैदा करता है। मैं फिर से कह रहा हूं, सूक्ष्म प्रभाव, मैं दोबारा से बोल रहा हूं, नदी जब बहती है, नदी जब बहती है, मान लीजिए आप नदी पर नहाने के लिए गए और आपने अपने शरीर को गीला करके साबुन लगा लिया, और जैसे ही पानी में आप घुसेंगे, पानी के स्पर्श से, गति से जो साबुन आपके शरीर पर लगा हुआ है वो तुरंत सफेद सफेद पानी में बहता हुआ चला जाएगा। जीवन में इसी तरह के प्रभाव किसके? लोभ के, मोह के, वासना के। हमारी चेतना जो कुछ उसके अंदर छुपा हुआ है उनको छोड़ती रहती है, उन प्रभावों को छोड़ती हुई रहती है, वो धारा के साथ बहते हुए चलते रहते हैं। परंतु होता क्या है, जितने पानी के अंदर वो साबुन भर गया उतने को उसने गंदा कर दिया। इसी तरह से हम भी अपने जीवन को गंदा करते हुए रहते हैं। अगर हम प्रेम से ओतप्रोत हो जाएं, ओतप्रोत हो जाएं, तो जीव मात्र के साथ जब हम प्रेम करने लग जाएं तो समझना आपके अंदर ईश्वर की सक्रियता हो गई, और इसी सक्रियता का नाम भक्ति है। और इसका जो प्रमाण है वो लोक मंगल की सेवा साधना जब जीवन से परिलक्षित होने लग जाए तो समझना इसी को ही सच्ची भक्ति कहते हैं। यही सच्ची भक्ति का प्रमाण है। ईश्वर विश्वव्यापी सचेतन सत्ता का नाम है, उसके सत प्रधान अंश को हम उपासना, दोबारा से बोल रहा हूं, जो उसका सत प्रधान तत्व है उसकी हम उपासना करते हैं। उपासना का मतलब फिर से बोल रहा हूं, क्या बोल रहा हूं? व्यायाम, व्यायाम, व्यायाम के अंदर आकर्षित करते हैं वो गुण हमारी चेतना पर, जैसे लोभ मोह हमारी चेतना पर क्रियाशील हो गया, ऐसे ही ईश्वर हमारी चेतना पर क्रियाशील हो जाए।
उस समय स्थिति कैसी होगी? उस समय जो स्थिति होगी मेरी, वो स्थिति होगी कि काम मेरा शरीर करेगा और निर्देश मुझे ईश्वर देगा। काम मैं करूंगा, मेरा अहम ईश्वर के साथ जाकर के जुड़ जाएगा। मैंने अभी कहा, जैसे साबुन लगा करके बहती हुई नदी में घुस जाते हैं तो वो साबुन छुट करके उस नदी के पानी में जाकर के घुल जाता है। ऐसे ही ईश्वर से ओतप्रोत होकर के जब हम कर्म को करने लग जाते हैं तो हमारे हर कर्म के अंदर ईश्वरीय प्रभाव आकर के घुलने लग जाता है। जिस किसी के साथ भी हम अपने व्यवहार को करते हैं उस व्यवहार में वो प्रभाव आकर के समा जाता है। मैं फिर से कह रहा हूं, सबके अंतर में एक आत्मा है, सबके अंतर में एक आत्मा है। जब वो प्रभाव व्यक्ति का आता चला जाता है तो व्यक्ति उस प्रभाव से प्रभावित हुए बगैर नहीं रहता। इसी को उपासना कहते हैं, इसी को उपासना कहते हैं, जिसका उद्देश्य ईश्वर की दिव्य तत्व को अपनी चेतना में पूरी तरह से भर लेना है। प्रेम की भक्ति की प्रक्रिया इस उद्देश्य को पूरा करती है, परंतु वो तभी करती है जब आप उस तरह की एक्सरसाइज को करते हैं। प्रेम ईश्वर से सराबोर होकर के जब चेतना को अधिक से अधिक मात्रा में अपनी ओर आकर्षित करती है तो तादात्म्य, दोनों के बीच में तादात्म्य होने लग जाता है। एक शब्द है तद्रूप। तद्रूप माने दोनों की अवस्था एक सी हो जाती है, दोनों एक से हो जाते हैं। उसे जिसके संपर्क में जितनी गहराई तक वो रहेगा, जो उसका प्रभाव उतना ही अधिक, जितना अंदर से चाहेगा, जितना अंदर से चाहेगा उतना ही प्रभाव उस चेतना के ऊपर जाकर के पड़ेगा। सत्संग के परिणामों का और कुसंग के दुष्परिणामों का यही वैज्ञानिक मनोभूमि है, यही वैज्ञानिक मनोभूमि है। हम प्रेम तत्व को ईश्वर जैसे उच्च आदर्श के साथ समन्वित करके रखें, उसके साथ अपने आप को घोल करके रखें। कैसा समन्वित करके रखें? मैंने कहा जैसा साबुन लगाकर शरीर पर पानी में घुस जाते हैं, ऐसे ही वो पानी में घुल जाता है, ओतप्रोत हो जाता है। ऐसे ही हमारा जीवन भी ईश्वरीय प्रेम में जाकर के ओतप्रोत हो जाए। निश्चित रूप से हम उसी सांचे में, ढांचे में ढलते हुए चले जाएं। एक दिन ढलते ढलते हमारी स्थिति उस भौरे की तरह से होगी जिसके संपर्क में आया हुआ कीड़ा भी भौरे की तरह से भू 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 करने लग जाता है। कीट पतंग की स्थिति यही होती है। उसी प्रभाव को जा पा करके वो वैसा ही ढलता हुआ चला जाता है। आत्मिक निवेदन के साथ कहूंगा कि हम सबको अपने आप को ढालने की इस प्रक्रिया को व्यायाम का नाम मैंने दिया है। इस व्यायाम को हमको करना होगा। कहना नहीं चाहिए कि प्रेम तत्व मानव जीवन की महानतम विभूति है। प्रेम तत्व मानव जीवन की महानतम विभूति है। जितना अधिक सफल हो सकते हो कर लो। धन दौलत बहुत बटोर लिया, धन दौलत बहुत बटोर लिया, अब तो प्रेम करना सीख लीजिए। और मैं फिर से कहता हूं, अरे कौन मांग रहा है आपसे आपकी दौलत को? अरे वही तो मांगेगा जिसकी नीयत खराब है, जिसका मन खराब है, वही मांगेगा। मैं कह रहा हूं जो सच्चा प्रेमी है वो आपसे प्रेम चाहेगा, दौलत नहीं चाहेगा। और मैं ये भी कह रहा हूं, अगर घर में कोई व्यक्ति आपसे दौलत को चाहता है तो वो आपका सगा नहीं है, आपका सगा नहीं है। आपका सगा कौन है? जो आपसे प्रेम करता है। जो आपसे प्रेम करता है वही आपका सगा है। जो आपसे दौलत चाहता है वो आपका सगा नहीं है। मैं फिर से कहूंगा, मैं ये कहूंगा कि जो उतना ही धन्य बनता हुआ चला जाता है जितना अपने जीवन में प्रेम तत्व को बढ़ाता हुआ चला जाता है। इसलिए आत्मिक निवेदन के साथ कह रहा हूं कि कुछ भी नहीं, कुछ नहीं चाहिए। क्या चाहिए? आपसी प्रेम चाहिए। आपसी प्रेम, प्रेम कौन सा? अंतरात्मा का प्रेम चाहिए। अब सोचिए, उस प्रेम को पा करके अंतरात्मा अंतरात्मा के साथ जुड़ती हुई चली जाएगी। भेद जितने भी हैं वो सारे तन मन संसार से हैं। और क्यों है? मोह माया के कारण है, मोह माया के कारण है। वहीं से हमारा पतन होता हुआ, वो हमारा पतन करता हुआ ले जाता है। जितना प्रेम तत्व आपके अंदर आता चला जाएगा, उतनी ही आत्मीयता आप में पैदा होती चली जाएगी। आप मैं से हम बन जाएंगे, ईश्वर तुल्य हो जाएंगे। प्रेम की गरिमा जितनी गहराई में समझने में समझ आ जाए और उसके लिए प्रयत्न किए जाएं, वो उतनी ही महान दिखाई देती चली जाती है। आध्यात्मिक उन्नति की अवस्था तथा ईश्वर प्राप्ति की अंतिम अवस्था भक्ति प्रेम ही है, भक्ति वो प्रेम ही है। भक्ति का स्वरूप निस्वार्थ प्रेम को ही कहा जाएगा। मैं निवेदन पूर्वक कह रहा हूं और बड़ी शक्ति के साथ कह रहा हूं, अगर जरा भी स्वार्थ आ गया तो प्रेम का कोई उद्देश्य नहीं रह जाएगा, कलंक लग जाएगा, कलंक लग जाएगा प्रेम को। इसलिए निस्वार्थ प्रेम होना चाहिए, इस विषय में कोई विवाद नहीं होना चाहिए। परमात्मा प्राप्ति के अन्य सभी साधनों में दिव्य सुखद साधन और उसका अन्य सभी साधनों में जो दिव्य स्वरूप है वो सुखद है। अब मैं फिर से कहता हूं, क्या आपको अपने बच्चों को लाड करने का हक नहीं है? बच्चों को अपने माता पिता का सम्मान करने का हक नहीं है? मैं फिर से पूछ रहा हूं, यहां लेन देन की बात कौन सी रह गई, धन दौलत की बात कौन सी रह गई? हर व्यक्ति को अपने बच्चों को लाड करना चाहिए और हर बच्चे को अपने माता पिता का सम्मान करना चाहिए। अगर मैं फिर से कहता हूं, मैं जो मां बाप हैं पूछिए, मैं जानिए कि आप अपनी संतान से क्या चाहते हैं। केवल सम्मान के अलावा माता पिता कुछ नहीं चाहता, सम्मान के अलावा माता पिता कुछ नहीं चाहता। तो संतान क्या चाहती है? अगर संतान धन दौलत चाहती है, सुख चाहती है, सुख चाहिए, श्रृंगार, फैशन, ये सब चीज चाहिए, तो वो अपने से ना तो अपने से प्यार करता है और ना अपने परिवार से प्यार करता है। ना वो किससे लगाव करता है? पाप से, बुराई से, कमी से वो लगाव करता है। मैं फिर से कह रहा हूं, जो जिससे लगाव करता है उसके लिए वो घर भी बेच देता है, सब कुछ खराब कर देता है, अपना जीवन भी खराब कर देता है। मैं फिर से कहूंगा, एक ही चीज सर्वोपरि है, एक ही चीज सर्वोपरि है। उस चीज को क्या कहते हैं? उसको कहते हैं प्रेम, उसको कहते हैं प्रेम। आपके सभी व्यवहारों के अंदर समावेश हो जाए प्रेम का। वस्तु कितनी ही सुंदर क्यों ना हो, यदि उसके प्रति आकर्षण का भाव ना हो तो हम उसकी प्राप्ति का प्रयत्न नहीं करते हैं, उसकी प्राप्ति का प्रयत्न नहीं करते हैं। उसके प्रति जब आकर्षण का भाव पैदा होता है तो उसकी प्राप्ति के लिए हम इतने ललायित होते हैं कि हम ऐसा कुछ भाव करते हैं, मर जाएंगे इसके लिए, पर इसको प्राप्त करके जरूर रहेंगे, इसको प्राप्त करके जरूर रहेंगे। वहां पर ऐसी अंदर से एक हूक उठती है। मैं फिर से आपको बोल रहा हूं, आध्यात्मिक गुणों को जो प्रेम के द्वारा पैदा होते हैं, जैसे धरती पर फसल पैदा होती है, ऐसे ही जीवन के अंतःकरण की मनोभूमि के अंदर जो पैदा होते हैं, श्रद्धा, भक्ति, इनका विकास आपके अंदर होता है। ये आध्यात्मिक गुण हैं जो आपके जीवन में पनपते हैं। मैं फिर से आपसे कह रहा हूं, किसी भी खेती को करने के लिए समय चाहिए, समय चाहिए, समय चाहिए। एक बीज अगर आपको दिया जाए, एक बीज दिया जाए और सारी दुनिया में उसकी पूर्ति आपको करानी पड़े। मैं दोबारा से कह रहा हूं, जैसे एक घर के मुखिया होकर के आप पूरे घर की जिम्मेदारी को उठा लेते हैं, ठीक इसी तरह से राम, श्री कृष्ण भगवान और क्या कहिए परम पूज्य गुरुदेव, इन्होंने पूरी दुनिया की, पूरे ब्रह्मांड की जिम्मेदारी को उठाया, सब में व्यापक हो गए। आज पूरी दुनिया भगवान की तरह उनको पूजती है, भगवान की तरह उनको पूजती है। किसके कारण? उनके अंदर इतना मादा था, इतना मादा था, इतना क्षमताएं थी उनमें कि उसके द्वारा आज वो उस पूजनीय स्तर पर आकर के बैठे हुए हैं। मैं भी आपसे कहता हूं, अगर आप अपने दायरे को उतना विकसित कर लें तो उतनी क्षमताएं आपके अंदर हैं, उतनी क्षमताएं आपके अंदर हैं कि सबके मन को, सबकी अंतरात्मा को भोजन आप प्रेम का कराते चले जाएंगे, प्रेम से कराते चले जाएंगे। इतना विस्तार आपके अंदर छुपा हुआ है। मैंने कहा था, सूरज को कोई छोटे से दायरे में कैद करके नहीं रख सकता। जब वो प्रकट होता है तो पूरे अंतरिक्ष में उसका प्रभाव प्रकाश के रूप में भर जाता है, वो पूरे को भर देता है। मैं भी आपसे ये कह रहा हूं, अगर अपने जीवन को ओतप्रोत करके आप सूरज की तरह से अगर चमकना शुरू कर दें तो पूरी दुनिया को अपना बना करके रख सकते हैं। वो प्रभाव आपके अंदर है, वो प्रेम आपके अंदर है कि पूरी दुनिया को आप, परंतु यहां फिर से कह रहा हूं, जब तक सत्य चमकता, मैं फिर से कह रहा हूं, सूरज भी अगर सत्य को खो दे तो उसका प्रभाव भी खत्म हो जाएगा, उसका प्रभाव भी खत्म हो जाएगा। सच्चा प्रेम उसी को ही कहते हैं जहां पर कोई स्वार्थ का कण भी ना हो, स्वार्थ का कण भी ना हो, नहीं तो कलंक लग जाएगा, शोर कलंक पैदा हो जाएंगे आपके अंदर, आपकी चेतना को कलंक लग जाएंगे। मैं निवेदन पूर्वक कह रहा हूं, अगर अपने आप को विकसित करना चाहते हैं तो अपने आप को विकसित करना धन दौलत का विकसित करना नहीं है, वस्तुओं का भंडार लगाना नहीं है। अगर आपको अपने आप को विकसित करना है तो आत्मीयता के रूप में आपको अपने आप को विकसित करना होगा। आत्मीयता जितनी आपकी बढ़ती चली जाएगी उतना ही आपकी श्रद्धा भक्ति का विकास होने लग जाएगा और उसके रूप में वो प्रकट होने लग जाएगी। प्रकट यानी कि छुपी हुई थी, प्रकट होने लग जाएगी। ईश्वर उपासना में उसे किसी ना किसी रूप में प्रकट होना ही पड़ता है। जब आप उपासना करते हैं तो कोई तो चित्र बनाते हैं, अरे कोई तो आप ध्यान करते हैं, कोई तो माध्यम आप बनाते हैं। मैं आपसे कह रहा हूं, जब वो माध्यम में सक्रिय होने लग जाता है तो वह आपकी चेतना में विकसित होने लग जाता है, या कहिए आपकी चेतना उस रस को पा करके विकसित होने लग जाती है। मैं कहूंगा इसके बिना उपासना अधूरी है। सच्ची भक्ति तो प्रेम और परमात्मा के प्रकटीकरण के द्वारा ही पैदा होती है। उसको पैदा करना है। प्रेम ईश्वर प्राप्ति की कसौटी है। प्रेम ईश्वर प्राप्ति की कसौटी है। यानी कि हम जब किसी भी चीज को, सामान को लाते हैं तो तोल करके लाते हैं, नाप करके लाते हैं, किलो से तोलते हैं, मीटर से नापते हैं, इनसे हम उसका वो करते हैं। मैं फिर से कह रहा हूं, कैसे करते हैं भाई? अपने गज से तोलते हैं, अपने लीटर से तोलते हैं, अपने मीटर से नापते हैं। हमारा अपना गज है, नापने का पैमाना अपना है। ना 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 ना, प्रेम को आधार बनाइए, प्रेम को आधार बनाइए तो निश्चित रूप से वो विशुद्ध जो परमात्मा है वो तप करके आपके अंदर से बाहर निकल करके आएगा, आएगा। जीव और परमात्मा के बीच में जो तादात्म्य है विशुद्ध रूप से, वो इसी कहिए एक्सरसाइज के द्वारा, व्यायाम के द्वारा प्रकट होगा, वरना प्रकट नहीं होगा। ये व्यायाम हमको करना होगा। प्रेम ना होता तो पृथ्वी पर लोगों को आध्यात्मिक तत्वों की अनुभूति नहीं होती। ये स्थिति आरंभ में आत्मस्वरूप की प्राप्ति के लिए विकलता विरह के रूप में प्रकट होती है, पर जिसने स्वाभाविक रूप में उस स्थिति को प्राप्त किया, अपने जीवन के उद्देश्य को मान लिया, उसे ही प्रेम का आभास मिलता हुआ चला गया, पकड़ता हुआ चला गया और उस उद्देश्य में अपने आप को खपाता चला गया, वैसा अभ्यास अपने आप करता हुआ चला गया। तप, त्याग और सुख की इच्छाओं का दमन करके अंतःकरण में प्रेम वृत्ति को जागृत करिए। हाथ जोड़कर कह रहा हूं, अपनापन लगा करके कह रहा हूं, अपना संपूर्ण प्रेम और आपको सम्मान दे करके कह रहा हूं कि अगर आप इस प्रेम को जागृत कर सके, जरा सोच करके देखना, विचार करके देखना, जब आप किसी से प्रेम करना चाहते हैं तो सच को देखिए, आपका अपनी कमजोरी उसमें आना शुरू हो जाती है। आपकी जो अपनी व्यक्तिगत कमियां हैं वो उसमें तुरंत आती हैं, आपकी सोच में आ जाती हैं कि फला व्यक्ति तो ऐसा है, हमने उसकी एक मूर्ति बना करके रखी हुई है जो बड़ी दृढ़ है, बड़ी दृढ़ है। मैं निवेदन करूंगा, उसको मिटाइए, उसको मिटाइए। हर आदमी ना किसी के लिए अच्छा होता है, ना किसी के लिए बुरा होता है। तो मैं ये कहूंगा, बुराई को छोड़िए और अच्छाई पर आ जाइए। हर एक के अंदर भगवान है, हर एक के अंदर प्रेम है। आप उस प्रेम के उस गुण को जगाइए। ये गुण है, काहे के लिए उसने किया है? दो आत्माओं को जोड़ने के लिए किया है, दो शक्तियों को आपस में मिलाने के लिए किया है। उसके लिए उसने प्रेम जो गुण है, कहिए प्रभाव है, उसको समाज में डाला है, जिससे ओत प्रोत होकर के हम एक दूसरे के तद अनुरूप होते हैं, तद्रूप जिसको कहा जाता है, हम होते हैं। जहां एक दूसरे में समानता हो जाती है, भेद सारे मिट जाते हैं, उस स्तर पर हम जाएं। आज की बात को संपन्न करने से पहले मैं एक निवेदन सबसे करना चाहूंगा। हमारे ही एक पोते का आज जन्मदिन है, उमेश दुबे गंगा विहार, उनके पोते का आज जन्मदिन है और मैं सबसे कह रहा हूं, आप उससे लगाव करिए, अपने प्रेम को जताइए और उसको आशीर्वाद दें। उसका जन्म सफल हो। बच्चा अभी छोटा है, परंतु आगे चल के बहुत विराट विकसित होता हुआ चला जाए। आज की बात को संपन्न करते हैं। ओम शांति ही शांति ही शांति ही।